हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? इस वीडियो में हम रिव्यू करने वाले हैं परिक्षधाम पब्लीकेशन की मद्धि प्रदेश पतवारी परिक्षा से संबंधित पंचायती राज एवं ग्रामीड अर्थ वैवस्था पुस्तक की तो दोस्तों सबसे पहले आप इस पुस्तक का फ्रंट पेज देखिए यह इस पुस्तक का फ्रंट पेज है दोस्तों इस पुस्तक को लिखते समय इस वात का पूरा ध्यान रखा गया है कि यह पुस्तक मध्य प्रदेश पटवरी परिक्षा की हर आवशक्ता की पूर्ती करे इसके साथ ही साथ इस वातकावी ध्यान रखा गया है कि इस पुस्तक को पढ़ते समय विध्यार्थी को बहुत जादा सुविधा हो या पढ़ते समय विद्यार्थी को कोई भी confusion ना हो किसी भी प्रिकार की असुविधा का सामना ना करना पड़े दोस्तो अब हम आते हैं इस पुस्तक की विशाय सूची की तरफ दोस्तो इस पुस्तक में आपके पूरे विशय को जो है पंचायती राज एबम ग्रामीर अर्थ वैवस्त था इसके लिए 30 भागों में बाटा गया है एबम अन्त में अर्थात 30 भाग में पिछले साल पूछे गए प्रशनों का समावेश किया गया है संपूर्ण बुक को पढ़ने के पस्चाथ जब आप पुराने साल की प्रशनों को देखते हैं तो आपको एक्जाम के ट्रेंड का अनुमान लग जाता है कि एक्जाम किस डारेक्शन में विद्यार्थी को ले जाना चाहता है तो आपकी विशाय एक्जाम की समझ में गहराई आती है दोस्तो अब हम बात करते हैं पुस्तक की दूसरी विशेष्टाओं की जो आपके लिए पुस्तक को पढ़ने की बाद समझ में आएगी सबसे पहली बात मद्यप्रदेश पटवारी परीक्षा के नवीनतम पैटर्ण पर रह पुस्तक आधारेत है इस पुस्तक का प्रकाशन अभी हाल ही में अगस्त 2022 में हुआ है तो मद्यप्रदेश में अभी तक की इस विशेषे संबंदित सबसे नवीनतम एबं अपडेटर्ण पुस्तक है दोस्तो इस पुस्तक के अंतरगत आपके लिए सायनी, पैराग्राफ, बुलेट फॉर्म इबं फ्लो चार्ट के माध्यम से समझाने का प्रियास किया गया है जो इस पुस्तक को अन्य पुस्तकों से अलग बनाता है इसके साथ-साथ इस पुस्तक का एक यूनिक फीचर यह भी है कि अलग-अलग बॉक्सेस की माध्यम से जगह-जगह पर आपके लिए एक्जाम हेल्प से संबंद कॉलम मिलेगा एक्जाम टिप्स, कन्फूजिंग पॉइंट्स जहाँ पर विद्धेयर्थी को दो तत्यों में कन्फूजन होता है औस कन्फूजन को भी दूर करने का प्रियास इस पुस्तक में किया गया है साथ ही साथ जब पढ़ते पढ़ते विद्यार्थी का मन पढ़ाई से दूर भागने लगता है तो इस पुस्तक में अलग-अलग पेजों पर मोटिवेशनल विचारों का भी समावेश किया गया है जिससे विद्यार्थी अपने उस थकावट को उस आलस को त्याग कर फिर से पढ़ाई में लग जाए तो एक बिल्कुल यूनीक फीचर इस पुस्तक का है इस पुस्तक में विगत वर्षों में पूछे गए प्रशन पत्रों इवं समाचार के पन्नों से संकलित किये गए महत्ववूंट तत्यों को ध्यान रखा गया है दोस्तों इदि आपके पटवारी का पेपर आने वाले सेप्टेम्बर अक्टुपर माहे में होता है दोस्तों मद्यप्रदेश में अभी हाल ही में पंचायत की चुनाव हुए है इस पुस्तक में उन चुनावों की भी सारी कवरेज है इस पुस्तक में तुलनातमक अध्यन, सहेली वारता और चाय पर चर्चा आधी के माध्यम से तत्यों को सरलीकरत करने का प्रयास किया गया है दोस्तो सबसे महत्पूर बात या सबसे बढ़िया चीज यदि इस पुस्तक की मैं आपसे बोलू तो इस पुस्तक का स्टुडेंट सपोर्ट यदि इस पुस्तक में टाइपिंग एरर थोड़ी बहुत भी हो जाती है तो टेलिगराम चैनल की माध्यम से आप जुड़कर आप उस गलती या उस तुटी को समाप्त कर सकते हैं यूट्यूब चैनल से आप कमेंट के माध्यम से अपने सुझाओ दे सकते हैं अपने प्रशने पूछ सकते हैं फेस्बुक, इंस्टाग्राम, आदी के माध्यम से भी आप प्रकाशक से जुड़ सकते हैं दोस्तो पब्लीकेशन ने आपके लिए यहां पर एक मुबाइल नंबर दे रखा है जो की पुस्तक के राइटर प्रवीन साहू सर का है यदि आप इस नंबर पर कॉल करते हैं तो आपकी सीधी बात पुस्तक के लेखक से होती है यह आपका फोन अटेंड करते हैं या किसी भी कारणवश फोन अटेंड नहीं कर पाते तो इनकी दोर आपके लिए कॉल बैक कर लिया जाता है यह बहुत ही महत्पूर बात होती है किसी भी स्टुडेंट के लिए कि उसको इस तरीके का एक मजबूत स्टुडेंट सपोर्ट मिले साथ ही साथ आप अपने सुझावभी आसानी से राइटर तक पहुँचा सकते हैं तो दोस्तो इन आधारों पर हम कह सकते हैं कि इस विशय से संबंधित यह पुस्तक बहुत ही शांदार पुस्तक है यदि आप परिक्षा धाम पब्लीकेशन की दूसरी पुस्तकों को भी देखते हैं अभी इनके दौरा MPG के MZQ, MPPSC के लिए Unit 7 के लिए Unit 10 के लिए पुस्तकों का परिकाशन किया गया है यदि उन पुस्तकों को आप पढ़ते हैं तो आपके मन में एक ही विचार आएगा कि कितनी बढ़िया पुस्तक है तो मेरा आपको सजेशन रहेगा कि इस विशय के लिए आप इस पुस्तक को पढ़ सकते हैं यह पुस्तक आपके लिए आपके नजदी की बुक शॉप पर मिल जाएगी आप ओनलाइन भी फिलिप कार्टमेजन के माध्यन से इस पुस्तक को मगा सकते हैं दोस्तों इस पुस्तक की इतनी सारी विशयस्ताओं को देखते हुए ही मैंने भी अपनी पहली प्रात्मिक्ता के साथ इस पुस्तक से संबंदित वीडियोस को बनाना शुरू किया है यदि आप मेरे वीडियो देखते समय इस पुस्तक को अपने हाथ में लेकर रखते हैं अपने सामने रखते हैं तो आप हमारे वीडियो का अधिकतम लाव ले सकते हैं तो आप सबसे निवेदन है कि वीडियो देखते समय यह पुस्तक आप अपने पास रखें जिससे आप इस पुस्तक का एबम हमारे दौरा बनाए जाने वाले वीडियोस का अधिक तमलाव ले सके धन्यवाद